पिछले कुछ महिने से आप लगातार सोशल मीडिया पर सीमा हैदर और सचिन की लव स्टोरी के बारे में तो सुना ही होगा तो जैसा की आप जानते हैं पाकिस्तान से अपना प्यार पाने के लिए सीमा हैदर भारत आई और यहां आकर बस गई लेकिन सवाल है कि क्या वास्तव में सचिन के प्यार के लिए भारत आई है या फिर सीमा हैदर का इसके पीछे कोई और मकसद है इस बीच काफी लोग सवाल भी उठा रहे हैं कि वो भारत में जासूसी करने आई है आज हम इस वीडियो में उन सभी लोगों के सवालों का जवाब देंगे और आपको बताएंगे कि सच क्या है जैसा कि आप जानते हैं सनी देउल की फिल्म गदर में प्रेम कहानी है वैसे ही सीमा हैदर और सचिन की प्रेम कहानी है बस फर्क इतना है कि गदर फिल्म में भारत का तारा सिंग अपनी शकीना को लेने पाकिस्तान पहुँच जाता है लेकिन यहां पाकिस्तान से अपने प्यार को पाने के लिए भारत आगई सीमा हैदर और प्यार भी ऐसा जो ऑन लाइन गेम खेलने के दोरान हुआ जी हां सही सुना आपने इस प्रेम कहानी की शुरुआत होती है मोबाइल फोन पर आउन लाइन खेले जाने वाले पबजी गेम पर रबू पुरा कस्बे के मीना ठाकुरान महले का रहने वाला चौविश साल का सचिन मीना सिर्फ आठवी तक पढ़ा है कोविट से पहले वो कस्बे में ही परचून की एक दुकान पर काम करता था कोविट काल में दुकाने बंद हो गई तो उसका काम भी बंद हो गया खाली बैठा सचिन मोबाइल पर पबजी गेम खेलता था सितमबर 2020 में गेम खेलने के दौरान वो कराची की रहने वाली सीमा हैदर के संपर्क में आया गेम खेलने के दौरान दोनों अपना माیکروफोन आउन करके रखते थे इस दौरान वे एक दूसरे से बात करते थे गेम चेट पर भी बातें किया करते थे रोजाना तीन चार घंटे वे गेम खेलते और एक दूसरे से बात करते कराची की रहने वाली सीमा हैदर शादी शुदा हैं और उसके चार बच्चे हैं सीमा हैदर ने खुद बताया है कि वो दक्षणी पाकिस्तान के खैरपूर में रिंद हाजानो गाउं की रहने वाली है वो बारह साल की ही थी जब उसकी मा की मौत हो गई सत्रे साल की उम्र में परिवार वालों ने दो हजार चौदह में गुलाम हैदर जखरानी से उसकी जबरदस्ती शादी कर दी शादी के बाद दोनों कराची चले गए दो हजार सोलह में उनका पहला बेटा फरहान और बाद में तीन बेटियां पैदा हुई 2019 में गुलाम हैदर काम करने के लिए सौधी अरब चला गया और वो घर पर अकेले रहे गई फिर मार्च 2020 में कोविट फैला और सबका घरों से निकलना बंद हो गया इस दोरान वो घंटों मोबाइल पर टिक टॉक देखती और वीडियो बनाती थी इसी दोरान उसने मोबाइल पर PUBG खेलना शुरू किया PUBG ने उसे गेम खेलने के साथ ही तुनिया भर के लोगों से बात करने की आजादी भी दी इस दोरान उसके संपर्क में कई लोग आए उनमें सचिन से उसकी खास दोस्ती हो गई सीमा ने उसे बच्चों से वीडियो कॉल पर मिलवाया जब किसी वजह से सीमा उससे फोन पर बात नहीं कर पाती थी इस बीच दिसमबर 2020 में सीमा के पिता की मौत हो गई सचिन उससे मिलकर सांतवना देना चाहता था इसके लिए उन्होंने गदर फिल्म के बारे में बात की कि कैसे बाधाओं के बीच भी भारत में रहने वाला लड़का पाकिस्तान में रहने वाली लड़की से मिलता है इसलिए उन्होंने भी सभी कठिनाईयों के बीच मिलने का फैसला किया उन्होंने नेपाल में मिलने का फैसला किया सचिन ने आठ मार्च को कश्मीरी गेट से काठ मांडू के लिए बस पकड़ी उधर सीमा ने शारजा होते हुए काठ मांडू के लिए फ्लाइट ली दस मार्च को दोनों काठ मांडू पहुँच गए सबसे पहले दोनों ने गदर फिल्म देखी और अगले दिन पशुपतिनाथ मंदिर में शादी कर ली एक हफते तक वे काठ मांडू में पती पतनी की तरह रहे सीमा ने माथे पर सिंदूर लगा कर भारतिय पहनावे में फोटो खिचवाए और इंस्टाग्राम पर वीडियो अपलोड किये इसके बाद वो पाकिस्तान लोट गई सीमा के नाम पर एक घर था करीब 12 लाग पाकिस्तानी रुपे में उसका घर बिग गया इसके बाद उसने अपने और अपने बच्चों के लिए काठ मांडू के टिकट खरीदे और 10 मई को फ्लाइट पकड़ ली काठ मांडू पहुँचकर उसने वहा पकड़ी न जाए कंड़क्तर ने सीमा से पूछा कहां से हो आप सीमा ने कंड़क्तर को अपना नाम सीमा और पती का नाम सचिन मीणा बताया थकुराइन होने की बात बताने पर कंडक्टर ने कुछ नहीं पूछा और वो दिल्ली पहुँच गए। कश्मीरी गेट से जेवर के लिए बस ली और रबुपुरा में फलेदा कट पर उतर गए जहां सचिन उनका इंतजार कर रहा था। सीमा के वहां पहुचने से पहले ही उसने सारी तयारी कर रखी थी। उसने अपने घर से करीब एक किलूमीटर दूर किराए पर अप्रेल में ही एक कबरा ले लिया था। इसके बाद वे करीब डेड़ महीने तक साथ रहे। दिन में सचिन परचून की दुकान पर काम करता था, शाम को पैत्रक घर पर रहता और रात को सीमा के पास आ जाता था। इस दोरान सीमा का पडोस में रहने वाली महिलाओं से परिचै हो गया। किसी को उस पर शक नहीं हुआ लेकिन फिर उसे बच्चों की पढ़ाई की चि जिन ने वकील से कहा कि वो मुस्ली महिला से शादी करना चाहता है। इस पर वकील ने कहा कि स्पेशल मैरिज एक्ट के तहट इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब उसने सीमा के दस्तावेज देखे तो वो उनमें पाकिस्तानी पासपोर्ट देखकर दंग रह गया। अगले दिन रबुपुरा की आमबेड कर नगर कॉलोनी में जब तक पुलिस उन्हें पकड़ने पहुचती वे दोनों बच्चों को साथ लेकर उससे पहले ही वहां से निकल चुके थे। पलवल के रास्ते में पुलिस ने उन्हें वललब गड़ में पकड़ लिया। दो द हालां कि एक दिन बाद उनके वकील ने जमानत करा दी। अगले दिन आठ जुलाई को सीमा और सचिन को भी जमानत दे दी गई। जज ने उन्हें कहा कि वो अपना पता न बदलें और देश न छोड़ें। सीमा ने सचिन के पैत्रिक घर का पता दे रखा था तो दोनों जमानत के अगले दिन से फिर पैत्रिक घर में आ गए। जेल से जमानत पर रिहा होने के बाद खुद सचिन का भाई अपनी कार से सभी को लेकर घर आया। पाकिस्तानी बहु लाने पर सचिन के घरवालों को उ विधा में हैं। उधर सीमा के पती गुलाम हैदर ने पीम नरेंद्र मोदी से अपील की है कि उसकी पत्नी को वापस पाकिस्तान भेज दिया जाए। वार डालेंगे। उसने पूरी तरह से हिंदू धर्म अपना लिया है और वो जैसा सरकार चाहेगी वैसा ही करेगी। वो भले ही यहां की जेल में रह लेगी लेकिन वहाँ वापस नहीं जाएगी। आपका सीमा हैदर और सचीन की इस लव स्टोरी पर क्या कहना है हमें अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं।